हेलो एवरीवन, मैं हूं दीपिका। आज के इस वीडियो में आप सुनेंगे class 10th की हिंदी पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग दो का पद्यखंड, जिसका सातवां अध्याय है आत्मत्राण और इसके कवि हैं Rabindra Nath Thakur. आत्मत्राण का मतलब है आत्मा का त्राण, अर्थात आत्मा या मन के भय का निवारण या उससे मुक्ति। तो आइए शुरू करते हैं। विपदाओं से मुझे बचाओ, यह मेरी प्रार्थना नहीं, केवल इतना हो करुणा में, कभी न विपदा में पाऊं भय। शब्दार्थ, विपदाओं मतलब मुसीबत या फिर संकट, करुणामय मतलब दूसरों पर दया करने वाला, भय मतलब डर। कवि प्रभु से कहते हैं कि हे प्रभु, मेरी आपसे यह प्रार्थना नहीं है कि मुसीबतों में आप मुझे बचाने आए या मेरी रक्षा करने आए। मैं तो केवल इतना चाहता हूँ कि जब कभी भी मुझ पर कोई विपत्ति या फिर परेशानी आए तो मैं बिना डरे उसका सामना कर सकूं। दुख ताप में व्यथित चित्त को न दो स्वांतना नहीं सही, पर इतना होवे करुणा में, दुख को मैं कर सकूं सदा जय। शब्दार्थ, दुख ताप मतलब कष्ट की पीड़ा, व्यथित मतलब दुखी, चित्त मतलब हृदय, सांत्वना मतलब तसल्ली देना, जय मतलब जीत। कवि कहते हैं कि हे करुणा मैं मैं यह भी नहीं कहता कि दुख की पीड़ा में दुखी मेरे मन को आप हौसला दो और सांत्वना दो, परंतु हे करुणामय प्रभु, मैं ऐसे कष्टकारी समय में भी बस इतना चाहता हूँ कि मुझ में इतना आत्मविश्वास भर दो कि मैं हर कष्ट पर जीत हासिल कर सकूं, यानी आप मुझे इतनी शक्ति दें कि मैं उन दुखों पर विजय प्राप्त कर सकूं। कोई कहीं सहायक न मिले तो अपना बल पौरुष न हिले। शब्दार्थ, बल मतलब शक्ति, पौरुष मतलब वीरता, हिम्मत, पराक्रम। कवि प्रभु से निवेदन करते हैं कि हे प्रभु, जब कभी मेरे जीवन में मुसीबत आए और कष्ट में कहीं कोई सहायता करने वाला भी न मिले और ना ही कोई मेरा सहारा बने तो कोई बात नहीं, परंतु वैसी स्थिति में मेरा बल, मेरी शक्ति और पराक्रम कभी कम न हो और मेरा आत्मविश्वास कभी न डगमगाए। हानि उठानी पड़ी जगत में लाभ अगर वंचना रही तो भी मन में ना मानू शय। शब्दार्थ, जगत मतलब संसार, वंचना मतलब धोखा और क्षय मतलब पराजय या फिर नष्ट होना।
कवि प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि अगर मुझे इस संसार में हानि भी उठानी पड़े, लाभ प्राप्त ना हो सके या कभी किसी प्रकार का धोखा हो तो भी कोई बात नहीं, पर मेरे मन में इस नुकसान के लिए पश्चाताप का भाव न आने पाए। मेरे मन की शक्ति का कभी नाश ना हो और मेरा मन हर परिस्थिति में आत्मविश्वास से भरा रहे। मेरा त्राण करो अनुदिन तुम, यह मेरी प्रार्थना नहीं, बस इतना होवे करुणा में, तरने की हो शक्ति अनामय। शब्दार्थ, त्राण मतलब भय से छुटकारा या मुक्ति, अनुदिन मतलब प्रतिदिन, तरने मतलब उबरने या फिर पार उतरने, और अनामय मतलब स्वस्थ यानी कि रोग रहित शरीर। कवि प्रभु से निवेदन करते हुए कहते हैं कि हे प्रभु, मैं यह प्रार्थना नहीं करता हूँ कि तुम हर दिन मुझे किसी न किसी संकट से मुक्ति दिलाते रहो और मुझे भय से दूर रखो, परंतु हे करुणामय, आप केवल मुझे रोग रहित अर्थात स्वस्थ रखना, ताकि मैं अपनी शक्ति को बनाए रखूं और उस ताकत के सहारे इस संसार रूपी भवसागर को पार कर सकूं। मेरा भार अगर लघु करके न दो सांत्वना नहीं सही, केवल इतना रखना अनुनय, वहन कर सकूं उसको निर्भय। शब्दार्थ, भार मतलब बोझ, लघु मतलब छोटा या कम, सांत्वना मतलब तसल्ली, अनुनय मतलब विनय, वहन मतलब सहना और निर्भय मतलब निडर। कवि प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि मेरे कष्टों के भार को भले ही तुम कम ना करो और ना ही मुझे सांत्वना यानी तसल्ली दो, मैं तो केवल इतना चाहता हूँ कि जीवन में आने वाली सभी मुसीबतों का मैं डट कर निर्भय होकर सामना कर सकूँ। तो हे प्रभु, हो सके तो आप मुझे निर्भयता का वरदान दो। नतशिर होकर सुख के दिन में, तब मुख पहचानूं छिन छिन में। शब्दार्थ, नत शिर मतलब सिर झुकाकर, तव मतलब तुम्हारा और छिन छिन मतलब पल पल या हर पल। कवि प्रभु से निवेदन करते हैं कि हे प्रभु, जब कभी मेरे जीवन में खुशियों के दिन आए तो हर पल मैं आपका स्मरण करता रहूं, अर्थात सुख के दिनों में भी मैं आपको हर पल याद रखूं, एक पल के लिए भी ना भूलूं।
दुख रात्रि में करे वंचना मेरी जिस दिन निखिल मही, उस दिन ऐसा हो करुणा मैं तुम पर करूं नहीं कुछ संशय। शब्दार्थ, दुख रात्रि मतलब दुखों से भरी रात, निखिल मतलब संपूर्ण, मही मतलब धरती और संशय मतलब संदेह। कवि प्रभु से निवेदन करते हैं कि हे प्रभु, दुख से भरी रात में भी अगर कोई मेरी मदद ना करे तब भी मेरे मन में आपके प्रति कोई संदेह ना रहे। अपने दुखों के लिए आपको दोषी ना ठहराऊं। हे प्रभु, हे करुणामय, मुझ पर अपनी ऐसी कृपा दृष्टि बनाए रखना कि मेरे मन में आपके प्रति आस्था और विश्वास सदा बना रहे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका शुक्रिया। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए अध्याय के साथ। Thank you.